इधर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको solution of system of linear simultaneous equation का कंप्लीट playlist मिल जाएगा। साथ में आपको numerical analysis and numerical methods का भी आपको कंप्लीट playlist मिल जाएगा। Welcome to video number five, जहां पे हम Gauss Seidel iteration method पे हम यहाँ पे Working Rule देखेंगे, साथ पे एक इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम को अपने यहाँ पे सॉल्व करेंगे। एंड I am sure कि अगर आप इस वीडियो को आखिरी तक देखते हैं तो आपको इस टॉपिक में कोई भी डिफिकल्टी नहीं होगी। और system of linear simultaneous equation को सॉल्व करने के लिए Direct Method भी है और Indirect Method भी है। Direct Method मतलब जहां पे आपको एग्जैक्ट वैल्यूज मिलती हैं एक्स, वाई और जेड की। यहाँ पे क्या होता है, आपको इटरेशन परफॉर्म करना पड़ता है, जिसके कारण आपको क्या मिलता है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज। Direct Method में हमने कौन से कौन से मेथड को पढ़ा हुआ था, Gauss Elimination Method को हमने पढ़ा है वीडियो नंबर वन में। वीडियो नंबर टू में हमने देखा था Gauss Jordan method. Video number three में Crout's Method था। Video number four that is previous video में हमने देखा था Gauss Jacobi's method. और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, Gauss Seidel iteration method देखेंगे। और next video that is video number six में हम देखेंगे Relaxation Method. ओके, तो शुरू करते हैं। Working rule of Gauss Seidel iteration method. Consider the system of equations. यहाँ पे आपको इक्वेशन दिया हुआ a one one x plus a one two y plus a one three z equals to b one, a two one x plus a two two y plus a two three z equals to b two, a three one x plus a three two y plus a three three z equals to b three. आपने अगर मेरा प्रीवियस वीडियो देखा हो that is video number four, जहां पे हमने देखा था Gauss Jacobi's iteration method हमने देखा था, वहां पे हमने देखा कि डायगोनल डोमिनेंस प्रॉपर्टी को अप्लाई कैसे करते हैं। तो यहाँ भी आपको सेम चीज को फॉलो करना पड़ेगा, that is diagonal dominance property जो है वो आपको सेटिस्फाई करना चाहिए। कैसे, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है mod of a one one is greater than mod of a one two plus mod of a one three. मेरे कहने का मतलब ये है ए वन वन का जो मैग्नीट्यूड होगा, मैं आपको मैग्नीट्यूड कंसिडर करने बोल रहा हूँ, है ना, इसका वैल्यू पॉजिटिव और नेगेटिव कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमें उससे मैग्नीट्यूड से मतलब है। तो ए वन वन का जो मैग्नीट्यूड होगा that should be greater than sum of magnitudes of a one two and a one three. Okay, उसी तरीके से ए टू टू का जो मैग्नीट्यूड होगा that will be greater than sum of magnitudes of a two one and a two three. उसी तरीके से यहाँ पे ए थ्री थ्री का जो मैग्नीट्यूड होगा that must be greater than sum of magnitudes of a three one and a three two. Okay, तो ये जो है अगर ये प्रॉपर्टी को फॉलो करता है तभी हम किसी भी इक्वेशन को Gauss Seidel iteration method से उसको अपन सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद मुझे करना क्या होगा, rewriting the equation for x y and z. हम यहाँ पे एक्स को कैसे लिख सकते हैं, ये दोनों को अपन राइट हैंड साइड भेज देंगे और ए वन वन को अपन वहाँ पे डिवाइड कर देंगे। X equals to one upon a one one into b one minus a one two y minus a one three z लिख सकते हैं। उसी तरीके से अपन यहाँ पे वाई को कैसे लिख सकते हैं, that is one upon a two two into b two minus a two one x minus a two three z. अब यहाँ पे z को अपन कैसे लिख सकते हैं, that is one upon a three three into b three minus a three one x minus a three two y. इस तरीके से हम x, y और z को अपन यहाँ पे रीराइट कर लिए। अब इसके बाद मुझे इटरेशन परफॉर्म करना पड़ेगा। तो इटरेशन परफॉर्म करने के लिए हम यहाँ पे एक्स वन, वाई वन और जेड वन लिखेंगे, बिकॉज हम पहला इटरेशन परफॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे Y और z जो यहाँ पे लिखा हुआ है x के लिए, दैट इज एक्स वन के लिए यहाँ पे जो y और z आएगा वो कौन सा आएगा, देखो हम पहला वैल्यू निकाल रहे हैं x का, तो यहाँ पे initial value of y and z को अपन यहाँ पे कंसीडर करेंगे y naught and z naught। अगर क्वेश्चन में आपको y नॉट और z नॉट की वैल्यू को दी होगी तो उसको आप लेंगे, अदरवाइज उसको आप जीरो कंसिडर करिए, मतलब y नॉट की वैल्यू को जीरो एंड z नॉट की वैल्यू को जीरो अपन कंसिडर करते हुए एक्स वन निकाल दिए। अब वाई वन निकालने के लिए देखो यहाँ पे x है और यहाँ पे z है। X की वैल्यू को हमने रिसेंटली अभी यहाँ निकाला हुआ है, तो हमें यहाँ पे x की रिसेंट वैल्यू को यूज करना पड़ेगा। यही डिफरेंस है आपका Gauss Jacobi Method और Gauss Seidel method में। ओके, दोनों ही इटरेटिव मेथड है, लेकिन यहाँ पे Gauss Seidel method में हमको करना क्या होता है, आपको रिसेंट वैल्यूज को यूज करना है। वहां पे हम क्या कर रहे थे, अगर अपन पहले इटरेशन परफॉर्म कर रहे हैं तो वहां पे X one Y one Z one निकालने के लिए जहां भी आपको एक्स वाई या जेड दिखेगा वहां पे हम इनिशियल वैल्यू कंसीडर कर रहे थे। बट यहाँ पे जैसे मैं वाई वन निकाल रहा हूँ तो यहाँ पे ऑलरेडी मेरे पास एक्स वन की वैल्यू है, तो हम यहाँ पे रिसेंट वैल्यू को यूज करेंगे। ओके, और इसको करने से क्या होगा, Gauss Seidel iteration method पे आपको बहुत ही कम इटरेशन आपको आंसर मिल जाएगा, दैट इज आपको एक्स वाई जेड की रिपीटेड वैल्यूज आपको मिल जाएंगी। तो यही डिफरेंस है दोनों मेथड में। तो वाई वन निकालते वक्त यहाँ पे एक्स और जेड है, तो यहाँ पे ऑलरेडी एक्स वन निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे अपन एक्स वन पुटअप करेंगे, और जेड की वैल्यू अभी हम नहीं निकाले हैं तो यहाँ पे हम जेड नॉट की वैल्यू पुटअप करेंगे। वैसे ही जब अपन जेड वन निकालेंगे तो यहाँ पे क्या है, एक्स और वाई है, और X one Y one already अपन यहाँ पे निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे एक्स वन और यहाँ पे वाई वन पुटअप करेंगे। ठीक है, उसी तरीके से अपन जब सेकंड इटरेशन परफॉर्म करने वाले होंगे तो क्या करना होगा, जितने भी आपको सबस्क्रिप्ट यहाँ पे दिख रहे हैं, देखिए फर्स्ट इटरेशन में हमने X one Y one Z one निकाला, तो सेकंड इटरेशन में क्या निकालेंगे, X two Y two Z two निकालेंगे। अब X two Y two Z two के लिए हम जब यहाँ पे लिखेंगे तो जो भी यहाँ पे सबस्क्रिप्ट है उसको हम क्या करेंगे, वन से इंक्रीमेंट करेंगे। जैसे यहाँ पे जीरो जीरो है, यहाँ पे वन वन हो जाएगा, यहाँ पे वन और जीरो है तो यहाँ पे टू और वन हो जाएगा, यहाँ पे वन और वन है तो यहाँ पे टू और टू हो जाएगा। आप देख सकते हैं जितने भी यहाँ पे आपको वेरिएबल दिख रहे हैं तो वहां पे हमने क्या किया है, इंक्रीमेंट बाई वन कर दिया है। तो उसी तरीके से हम यहाँ पे एक्स सेकंड इटरेशन निकाल सकते हैं। अब इसी तरीके को फॉलो करते हुए आप क्या कर सकते हैं, थर्ड इटरेशन फोर्थ इटरेशन को परफॉर्म करके एक्स वाई और जेड की वैल्यू को अपन देख सकते हैं कि कहाँ पे वो मैच कर रहा है। So the above iteration process is continued until two successive approximations are equal. Okay, अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन के साथ। देखो क्वेश्चन क्या बोलता है, solve the following system of equations by Gauss Seidel iteration method. 27x plus 6y minus z equals to 85, 6x plus 15y plus 2z equals to 72, x plus y plus 54z equals to 110. अब यहाँ पर देखेंगे तो इसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो कितना 27 है, इसका क्या है सिक्स और यहाँ पे क्या है वन है। मैं सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू कंसिडर करने बोल रहा हूँ। ओके, तो ट्वेंटी सेवन देखिए क्या है सिक्स प्लस वन का ग्रेटर है कि नहीं। वैसे यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है फिफ्टीन, तो इसका अपना जो मैग्नीट्यूड होगा फिफ्टीन हो जाएगा और ये दो का क्या होगा, this is six and this is two, तो एट से क्या हुआ फिफ्टीन अपन बड़ा है तो यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है। और यहाँ पे देखो इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड है दैट इज वन और इसका क्या है फिफ्टी फोर है। तो यहाँ पे हम क्या बोल, बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो अपना डायगोनल डोमिनेंस प्रॉपर्टी जो यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है, तो हम यहाँ से एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकाल सकते हैं by using Gauss Seidel iteration method. Okay, suppose ये सेकंड इक्वेशन आपका थर्ड में लिखा होता और थर्ड वाला इक्वेशन का सेकंड में लिखा होता, तो हम क्या करते पहले रीअरेंज करते हैं, है ना। हम क्या करते हैं यहाँ पे पहले इक्वेशन को रीअरेंज करते, तब जाके देखते हैं कि हाँ डायगोनल डोमिनेंस प्रॉपर्टी को ये फॉलो कर रहा है कि नहीं। जब तक ये सेटिस्फाई ना करे, अगर ये सेटिस्फाई नहीं करेगा तो हम इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं, और अगर ये सेटिस्फाई करता है तो हम जो है आगे प्रोसीड करेंगे। Now rewriting the equations, x equals to one upon twenty seven into eighty five minus six y plus z. उसी तरीके से y को अपन कैसे निकालेंगे, that is one upon fifteen seventy two minus six x minus two z. Okay, z को कैसे निकालेंगे, that is one upon fifty four one one zero minus x minus y. Okay, ठीक है। अब मुझे करना क्या, पहले इटरेशन परफॉर्म करना है। तो पहले इटरेशन परफॉर्म करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, x one y one z one लिखेंगे। ओके, अब यहाँ पे एक्स वन निकालने के लिए हमारे पास वाई और जेड की वैल्यू है क्या, नहीं है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे why not, यहाँ पे लिखेंगे जेड नॉट, और यहाँ पे लिखेंगे assume y naught equals to zero and z naught equals to zero. ऐसा हमने क्यों किया, बिकॉज क्वेश्चन में आपको इनिशियल कंडीशन नहीं दी हुई है। तो यहाँ पे जीरो और जीरो पुट अप किए, आपको एक्स वन की वैल्यू मिली that is three point one four eight one. अब वाई वन निकालेंगे तो वाई वन के केस में यहाँ पे एक्स और यहाँ पे जेड है, तो एक्स की वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाल चुके दैट इज एक्स वन, तो यहाँ पे एक्स वन पुट अप करेंगे, और जेड की वैल्यू हमारे पास नहीं तो हम क्या करेंगे, जेड नॉट पुट करेंगे। तो वाई वन के केस में यहाँ पे एक्स वन आएगा, यहाँ पे जेड नॉट आएगा। अगेन सॉल्व करिए, you will get y one equals to three point five four zero eight. फिर जब जेड वन निकालेंगे तो जेड निकालते वक्त आपको यहाँ पे एक्स और वाई दोनों चाहिए रहेगा, और हमारे पास एक्स वन वाई वन दोनों की वैल्यू है। ओके, तो हम यहाँ पे अगेन एक्स और वाई की रिसेंट वैल्यू पुट अप करेंगे that is x one and y one. तो वैल्यू पुट अप करने में आपको जेड वन कितना मिलेगा, that is one point nine one three two. Okay, उसी तरीके से हम क्या करेंगे, इटरेशन टू परफॉर्म करेंगे। इटरेशन टू परफॉर्म करते वक्त हम क्या करेंगे, जो यहाँ फॉर्मूला लिखा हुआ है ना उसमें हम वन का इंक्रीमेंट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे x one y one z one लिखा है तो यहाँ पे x two y two z two आ गया, यहाँ why not, यहाँ पे जेड नॉट, यहाँ पे वाई वन, यहाँ पे जेड वन आ गया, यहाँ पे एक्स वन, यहाँ पे जेड नॉट है, यहाँ पे एक्स टू और यहाँ पे जेड वन आ जाएगा। यहाँ पे एक्स वन और यहाँ पे वाई वन लिखा है तो यहाँ पे क्या आएगा, x two and y two आ जाएगा। इसी तरीके से सब क्या करेगी, सॉल्व करने में आपको क्या मिलेगा, x two equals to two point four three two two, y two equals to three point five seven two zero, z two equals to one point nine two five eight. Okay, आप जब थर्ड इटरेशन परफॉर्म करेंगे तो एक्स थ्री निकालेंगे तो यहाँ पे वाई वन जेड वन लिखा तो यहाँ पे क्या वाई टू जेड टू आ जाएगा। वाई थ्री निकालेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे एक्स टू और यहाँ जेड वन लिखा तो यहाँ पे क्या आएगा, x three and Z two आ जाएगा। उसी तरीके से जेड टू निकालते वक्त हमने क्या किया था, x two y two use किया था, तो जेड थ्री निकालते वक्त हम क्या करेंगे, एक्स थ्री और वाई थ्री यूज करेंगे। सो आपको एक्स थ्री की वैल्यू मिलेगी two point four two five seven, y three की वैल्यू मिलेगी आपको three point five seven two nine and z three की वैल्यू मिलेगी one point nine two six zero. Fine. उसी तरीके से हम क्या करेंगे, फोर्थ इटरेशन परफॉर्म करेंगे तो आपको एक्स फोर की वैल्यू मिलेगी two point four two five six, y four की वैल्यू मिलेगी three point five seven three zero and z four की वैल्यू मिलेगी आपको one point nine two six zero. Okay, अब ध्यान से देखिए, जब मैं थर्ड और फोर्थ इटरेशन को अगर मैं देखता हूँ ध्यान से तो आपको यहाँ पे डेसिमल के बाद थ्री प्लेसेस तक आपको यहाँ पे वैल्यू मैच हो रही है। सपोज मैं आपको थ्री डेसिमल प्लेसेस तक निकालना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो इसका answer that is two point four two six हो जाएगा ये। वैसे ही वाई थ्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, y three will be three point five seven three हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा अपना वन पॉइंट नाइन टू सिक्स हो जाएगा। उसी तरीके से अपन जब यहाँ पे <clears throat> फोर्थ इटरेशन पे x four y four z four की वैल्यू निकालेंगे तो देखो ये अपना क्या बन जाएगा, टू पॉइंट फोर टू सिक्स हो जाएगा, ये अपना हो जाएगा three point five seven three. Again यहाँ पे जेड फोर की वैल्यू कितनी जाएगी, one point nine two six हो जाएगी। ओके, तो आप देख सकते हो x three equals to x four हो गया है, y three equals to y four हो चुका है and z three equals to z four हो चुका है। एक बार चेक कर लेते हैं कि टू और थ्री में कुछ मैच कर रहा था क्या। तो यहाँ पर देखिए, अगर मैं इटरेशन टू पे एक्स टू की वैल्यू चेक करूँ तो यहाँ पे अपना हो रहा है टू पॉइंट फोर थ्री टू, यहाँ पे वाई टू की वैल्यू कितनी थी थ्री पॉइंट फाइव सेवन टू और यहाँ पे जेड टू की वैल्यू कितनी थी one point nine two six. Okay, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक्स टू की वैल्यू कितनी थी टू पॉइंट फोर थ्री टू, यहाँ पे एक्स थ्री की वैल्यू थी टू पॉइंट फोर टू सिक्स। आपको एक्स की वैल्यू यहाँ पे मैच नहीं हो रही है। ओके, तो हमने क्या किया था, इसलिए फोर्थ इटरेशन परफॉर्म किया था। जब तक आपके एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यू सेम ना आ जाए तब तक मुझे यहाँ पे इटरेशन परफॉर्म करना है। ओके, सपोज आपका एक्स की वैल्यू सेम आती लेकिन वाई की वैल्यू सेम नहीं आती, तो हम क्या करते अगला इटरेशन फिर भी परफॉर्म करते तीनों के लिए, है ना। तो यहाँ पे from iteration three and iteration four मुझे क्या मिला, एक्स वाई और जेड की वैल्यू सेम मिल चुकी है। तो हम लास्ट में क्या लिखेंगे, since the third and fourth iteration values are same up to three decimal places, so the approximate solution is x equals to two point four two six, y equals to three point five seven three and z equals to one point nine two six. और ये अपने क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। ठीक है, thank you, thank you sir.